पूरे प्रदेश के साथ साथ जनपद मुरादबाद में 18 फर्वरी को महाशिवरात्वी का पर्वु मनाया जाएगा इस पर्व के अफसर पर शिवभक्त अपने स्थानिय मंदिरों में जला भिशेक करते हैं और हरेद्वार से जल भर कर लेकर आते हैं हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी मुरादबाद जनपद की अखवानपुर नगर पंचायत के विश्णोई महले से भारी संख्या में शिवभक्त हरिद्वार के लिए रवाना हुए सभी परिवार के सिदस्यों ने शिवभक्तों को रवाना किया और उन्हें शुपकामनाई भी दी सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम भी किये गए अखवानपुर पुलिस विश्णोई महले से शिवभक्तों को रवाना करते हुए अपना सहयोग देती हुए दिखाई दे रही थी जनपत मरादबाद की अखवानपुर नगर पंचायत के महला विश्णोई से भाई संख्या में युवा हरिदवार के लिए रवाना हुए इस दोरान सभी इस्थानिय नागरिकों ने सभी नौजवानों का फूलमला पहना कर स्वागत किया और कहा कि वैस समाज और देश्ट के लिए हमेशा समर्पित शिवभगतों का ये कहना था 500 लीटर हरिदवार से जल भर कर अखवानपुर पहुचेंगे जहां पर सभी इस्थानिय नागरिक इस जल में से अभिशेक कर सकते हैं हमारा उदेश्य है कि जो व्यक्ति हरिदवार नहीं जा पाते हैं उनके लिए हम अखवानपुर में ही जल की व्यवस्था करा सकें इसे उदेश्य को लेकर आज हम हरिदवार के लिए रवाना हो रहे हैं और वहां से 500 लीटर जल भर कर लेकर आएंगे पहले सभी शिवभक्त जल भी शेक करेंगे उसके बाद सभी इस्थानिय नागरिकों को जल दिया जाएगा जिससे वे भी महाशिवरात्री के अफसर पर जल भी शेक कर सकें देशी यही है कि सभी लोग इस महाशिवरात्री पर्व को हर्शो लास के साथ मनाएं हम अगवानकुर महुला विश्णोई यान से हरीदवार जल भरने जाते हैं हर वर्स में पान सो एक लीटर जल भर के लेकाते हैं हम पूरा बड़े टैंक में हम मुरादवाद सतरा शाम में बोच जाएंगे और अठारा में बोले बाबा को जल जड़ाएंगे यह इस मकसद से लेका आते हैं जो लोग जाने में हैं समर्थ हैं उनके लिए हम जल लेका आते हैं वो भी चड़ाएं पहले हम चड़ाएं पहले हम चड़ाएं बागी फिर सारे मंदिरों को देते हैं जो जो मंदिर में में श्रत्दाल हुआते हैं वो सभी जल का प्रियोग कर करें बहुले बाबा को चड़ाते हैं हमारे में पचास से पच्पन लोग हैं